हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसे कि मैंने बैंक निफ्टी के एनालिसिस वाली वीडियो में बताया था कि काफ़ी ज़्यादा साइडवेज मोमेंटम मार्केट में देखने को मिला है। सेम सिचुएशन सारी चीज़ों में रही है। हालाँकि आप देखेंगे निफ्टी फिफ्टी में आपको कुछ मोमेंटम देखने को मिला है, लेकिन प्रीमियम नहीं बढ़ रहे थे उस हिसाब से, क्योंकि मार्केट इतना ज़्यादा साइडवेज था और यहाँ पे तो हद ही हो रही थी। जितना भी मोमेंटम आया वो पहली ही कैंडल में आ गया। अगर आप देखेंगे तीनों में आपको यही सिचुएशन देखने को मिल रही है, निफ्टी फिफ्टी में भी, बैंक निफ्टी में भी और निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में भी। अब कल के लिए हमें किस तरीके से तैयारी रखनी है वो भी हम डिस्कशन करेंगे, लेकिन पहले लॉजिक समझ लेते हैं कुछ चीज़ों का। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे, अगर आप पहले ही कैंडल पे फोकस करेंगे तो आपको यहाँ पे सीधे-सीधे स्ट्रेटेजी भी एक्टिवेट होती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन काफी बड़ी कैंडल है। और मैं आपको हमेशा कहता हूं कि बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, वो इन चारों, ये चारों चलती ट्रेन होती है एक तरह की। साथ ही साथ साइडवेज मार्केट, इन पांचों से हमें दूर रहना होता है। तो यहाँ पे अगर आपको कोई मोमेंटम मिलता, हालाँकि निफ्टी फिफ्टी में आपको मोमेंटम दिया है मार्केट ने, स्ट्रेटेजी भी एक्टिवेट की है, लेकिन प्रीमियम इतना अच्छा खासा नहीं बढ़ा, या तो कम प्रॉफिट हुआ है या फिर आपको अपनी पोजीशंस लॉस में ही बेचनी पड़ी है। हालाँकि अगर आप बैंक निफ्टी में नजर डालेंगे वहां पे तो बहुत ही ज्यादा साइडवेज मोमेंटम था, कोई भी अपॉर्चुनिटी नहीं दिखाई दे रही थी। वही हाल निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज का था, लेकिन यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटी बनी होगी। हालाँकि मैंने भी ट्रेड लिया था निफ्टी फिफ्टी में, लेकिन मुझे भी प्रॉफिट नहीं मिला है क्योंकि प्रीमियम नहीं बढ़ रहे थे किसी भी सिचुएशन में। अब ट्रैपिंग से बचना होता है। आज के मार्केट ने आपको ट्रैपिंग दिखाई, जैसे कि बड़ी बड़ी कैंडल, जैसे कि ये रिवर्सल की कैंडल आपको दिखाई होगी, यहाँ पे आपको फिर से एक बड़ी कैंडल दिखाई है, यहाँ पे भी आपको रिवर्सल की सिचुएशन देखने को मिली है कि यहाँ से एक पॉजिटिव मोमेंटम दिया, फिर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया, नीचे की तरफ मोमेंटम दिया। हालाँकि यहाँ पे भी एक अपॉर्चुनिटी थी, मार्केट ने एक रेंज बना के दी, ऊपर मार्केट Previous Day High पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करा था। काफी लोगों के मुझे कमेंट आए थे बैंक Nifty Analysis वाली वीडियो में कि उन्होंने इस मोमेंटम को पकड़ा है, क्योंकि जब जब साइडवेज मार्केट जाएगा तो मैंने आपको चार पैटर्न बता रखे हैं, ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ pattern, parallel pattern, higher possibility रहती है कि आपको इन चारों में से कोई सा ना कोई सा पैटर्न देखने को मिल जाए। तो यहाँ पे ये वाला पैटर्न आपको नजर आ रहा है, ऊपर की तरफ आप देखेंगे रेजिस्टेंस, नीचे की तरफ आप देखेंगे सपोर्ट, आपको इसका ब्रेकडाउन मिला, एक रिटेस्ट मोमेंटम मिला, प्राइस एक्शन मिला। हालाँकि यहाँ पे आप पकड़ सकते थे, लेकिन मैंने इस पे काम नहीं किया है क्योंकि मैंने इस मोमेंटम को नहीं पकड़ा है, क्योंकि यहीं पे ही जो पोजीशंस बनी हुई थी मैंने उन्हें ही कट कर दिया था। जब ये रिवर्सल की सिचुएशन बनी थी मैंने उन्हें कट कर दिया था और लॉस में ही बुक करना पड़ता। अगर किसी ने इस मोमेंटम को पकड़ा है वो मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा, क्योंकि जब जब साइडवेज मार्केट जाता है मैं ज़्यादा पोजीशन नहीं लेता हूँ, ये मैंने आपको बताया हूँ, क्योंकि अगर मैं ही रूल फॉलो नहीं करूंगा तो फिर आपको बताने का फायदा क्या है, मैं आपको हमेशा कहता हूं कि साइडवेज मार्केट में गलती से भी नहीं घुसना है, वो आपका प्रीमियम डीके करता रहेगा, आपको फेक ब्रेकआउट देता रहेगा, फेक ब्रेकडाउन देता रहेगा। बेहतर है उस दिन मार्केट की ऑब्जर्वेशन लो, अपनी ऑब्जर्वेशन पावर बढ़ाओ, मार्केट से दूर हो जाओ। अगर आप कंट्रोल नहीं कर सकते तो सिस्टम बंद कर दो। अगर कंट्रोल कर सकते हो अपने आप पे कि आपको ट्रेड नहीं लेना है तो उस बैठ के ऑब्जर्व करते रहो मार्केट में, क्योंकि ब्रेकआउट ब्रेकडाउन देने की कई बार मार्केट ने ट्रैपिंग करने की कोशिश की है। जैसे कि यहाँ पे एक बेहतरीन सा मोमेंटम दिखाया, एक सपोर्ट दिखाया, ट्रेंड लाइन का भी ब्रेकआउट दिखाया, लेकिन फिर यहाँ पे ट्रैप कर दिया। वही सिचुएशन आपको यहाँ पे देखने को मिली, ब्रेकडाउन दिया, प्राइस एक्शन बनाया। हालांकि यहाँ, यहाँ पे किसी ने अगर मोमेंटम ले लिया होगा उसने कुछ ना कुछ प्रीमियम मिल गया होगा, शायद थोड़ा बहुत मिला होगा, क्योंकि क्विक मोमेंटम था, अपॉर्चुनिटी बन रही थी, प्राइस एक्शन बना था। यहाँ पे सीधा ब्रेकआउट मिला, कोई प्राइस एक्शन नहीं बन रहा था, ना ही कोई अपॉर्चुनिटी थी, बस कैंडल का मूव था जो कि काफी तेजी के साथ आया था। तो आज की सिचुएशन सिर्फ यही रही, लेकिन कुछ चीज़ों पे नज़र डालते हैं, वन डे के टाइम फ्रेम पे चलते हैं। जैसे कि ऊपर की तरफ आपको बता रखा है कि जब तक मार्केट इससे ऊपर क्लोजिंग नहीं देता, 19,600 के ऊपर हमें प्रॉपर तरीके से क्लोजिंग नहीं मिलती, प्राइस सस्टेन नहीं करता, तब तक आप एग्रेसिव बाइंग नहीं कर सकते। लेकिन नीचे जो लेवल बताया गया था मार्केट उसका ब्रेकडाउन दे चुका है, लेकिन अभी भी आप एग्रेसिव सेलिंग नहीं कर सकते क्योंकि नीचे एक और इंपॉर्टेंट जोन है। ये वाला जोन काफी इंपॉर्टेंट है। अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन देके, यानी कि 19,200 का नीचे आपको ब्रेकडाउन देके क्लोजिंग दे देता है, प्राइस सस्टेन कर जाता है, तभी आपको नेगेटिव मोमेंटम मार्केट में देखने को मिल सकता है, नहीं तो आप एग्रेसिव सेलिंग भी नहीं करेंगे क्योंकि इस जोन में मार्केट पहले भी रहा है। अगर आप ध्यान से देखेंगे, आप जुलाई में देखेंगे मार्केट ने इस जोन में काफी टाइम स्पेंड किया है और फिर अचानक से आपको एक ब्रेकआउट की सिचुएशन देखने को मिली थी। तो इसका मतलब ये नहीं है कि फिर से ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, ब्रेकडाउन भी देखने को मिल सकता है। इसलिए मैं आपको हमेशा कहता हूँ प्राइस एक्शन पे फॉलो करेंगे, जो भी प्राइस एक्शन बनेगा उसी के अकॉर्डिंग काम करेंगे। इस बीच ज़्यादा एग्रेसिव ना तो बाइंग करनी है ना सेलिंग करनी है। रोज का जो भी आपका सेटअप बन रहा है उसके अकॉर्डिंग काम करो। एग्रेसिव बाइंग सेलिंग या तो मार्केट 19,600 का ब्रेकआउट देके ऊपर प्राइस सस्टेन कर दे, या फिर 19,200 का ब्रेकडाउन देके नीचे प्राइस सस्टेन कर दे। आइए मैं आपको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूँ। यहाँ पे भी कुछ चीज़ें समझने की कोशिश करते हैं कि मार्केट में क्या-क्या सिचुएशन हमारे लिए रह सकती है। जैसे कि हमने यहाँ पे कुछ चीज़ें ऑब्जर्व करी। पहले ये वाला जोन हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना हुआ था। नाइन्थ को भी बेहतरीन मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट लिया, टाइम स्पेंड किया, बायर सेलर्स के बीच काफ़ी बेहतरीन फाइट भी चली, लेकिन लास्ट में बायर्स की जीत हुई और बाउंस हमें यहाँ से देखने को मिला। यही सिचुएशन हमने टेंथ को भी ऑब्जर्व करी। मार्केट इसी जोन में आया, सपोर्ट लेके बाउंस कर गया, फिर वापस आया इसी जोन के पास आया, सपोर्ट लेके बाउंस कर गया। वही चीज हमने इलेवेंथ को भी ऑब्जर्व करी। अब हम जानते हैं अगर कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, ब्रेकडाउन देके वो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन गया। वही सिचुएशन आप यहां पे देख रहे हैं। इलेवेंथ को जो एक मजबूत रजिस्टेंस दिखाई दे रहा है आपको, ये पहले एक मजबूत सपोर्ट था, इसका ब्रेकडाउन मिलकर अभी ये रजिस्टेंस बन चुका है। अगर प्राइस इससे ऊपर सस्टेन कर जाता, इसका ब्रेकआउट मिल जाता, हो सकता था हमें ट्रेडिंग डे हाई वापस से देखने को मिल जाता, लेकिन बार बार मार्केट यहीं पे जाके रुक रहा था और यहीं से हमें गिरावट देखने को मिल रही थी। तो यहाँ से हम कुछ चीजें पॉइंट नोट कर लेते हैं कि ये फिर से हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा अगर हमें पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला। पहली चीज हमने ऑब्जर्व कर ली, क्योंकि अगर इसका ब्रेकआउट मिला एक अपॉर्चुनिटी भी बन सकती है, नई एंट्री पॉइंट भी बन सकते हैं, या फिर हम ट्रेड में पहले से बने हुए हैं तो यहाँ पे हम प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हैं अगर प्राइस यहाँ पे रुकने लगता है, मार्केट यहाँ पे रुकने लगता है। तो इस तरह के पॉइंट को आपको पहले ही नोट डाउन करना होता है मार्केट ओपन करने से पहले। इसलिए आप एनालिसिस वीडियोस देखते हैं जिससे कि आपको प्रॉपर तरीके से पता लग जाता है कि क्या-क्या सिचुएशन आपके लिए हो सकती है। दूसरा, अब यहाँ पे अगला पॉइंट जो नोट डाउन करने का है वो ये है Previous Day High. एक तो ये वाला जोन हमें पता चल गया। अब यहाँ पे हम एक बात और नोट कर रहे हैं, जो प्रीवियस डे क्लोजिंग है और प्रीवियस डे लो है, ये दोनों पास में है और लगभग एक ही जोन में बने हुए हैं। तो ये वाला पॉइंट भी हमने नोट डाउन कर लिया। दोस्तों अगर लॉजिक पसंद आ रहे हैं, कंटेंट पसंद आ रहा है, वीडियो को लाइक करे बिना बिल्कुल भी मत जाना। लाइक करना, अपना सपोर्ट दिखाना, कमेंट करके बताना कि आपको इससे कुछ बेनिफिट मिल रहा है कि नहीं। तो इतने पॉइंट हमने नोट डाउन कर लिए। पॉइंट नोट डाउन करने के और भी है, लेकिन हम फिलहाल इन्हीं पे फोकस करते हैं। तो पहली सिचुएशन हम डिस्कस करते हैं, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, इस सिचुएशन पे हमारी कुछ कंडीशन रहेगी। प्रीवियस डे क्लोजिंग से मार्केट ऊपर रहना चाहिए, प्रीवियस डे लो से तो ऊपर रहेगा ही अगर प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर है। अगर मार्केट यहाँ से ऊपर चलने लगता है तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी सिर्फ यहाँ तक ही है, एग्रेसिव बाइंग मत करना, क्योंकि हम देख रहे हैं कि यहाँ पे मार्केट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। और अगर हम पोजीशन पे यहाँ से ही बैठे हुए हैं तो मैंने समझाया हुआ है आपको, अगर मार्केट किसी इंपॉर्टेंट लेवल का सीधे ब्रेकआउट दे रहा है तो नई एंट्री नहीं बनानी है। नई एंट्री तब बनानी है या तो मार्केट वहाँ पे टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट दे। लेकिन यहाँ पे हमें बेनिफिट कैसे मिल सकता है, अगर हम ट्रेड में पहले से बैठे हुए हैं, सीधे ब्रेकआउट दे रहा है मार्केट, तो हम अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके यहाँ पे पुट कर सकते हैं। ये बेनिफिट हमें मिल सकता है। सिचुएशन समझ में, अगर सीधे ब्रेकआउट दिया तो अपना स्टॉप लॉस यहाँ पे रख लेना, अगर टाइम स्पेंड करने लगा तो प्रॉफिट बुकिंग कर लेना, नए प्राइस एक्शन के लिए मार्केट रेडा है, रेडी हो रहा है। अगर ब्रेकआउट दिया तो Previous Day High को अप्रोच करने की कोशिश करेगा, या ब्रेकडाउन दिया तो प्रीवियस डे लो को अप्रोच करने की कोशिश करेगा। पहली चीज हमें समझ में आ गई। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, इस सिचुएशन पे मार्केट को देनी पड़ेगी previous day close, pre, previous day low का ब्रेकडाउन, और प्रीवियस डे क्लोजिंग से मार्केट नीचे रहेगा। तो यहाँ पे हमारा सेटअप बन जाएगा प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन। अब जिन्होंने कोर्स किया हुआ है उन्हें मैंने दो सेटअप बताए हुए हैं। एक तो है प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन, ये अलग है। एक है previous day low breakdown with first candle.
ठीक है, अगर बियरिश कैंडल बनती है, ये दो चीजें समझाई गई, दोनों अलग अलग चीज है, इनके प्रॉपर तरीके से एंट्री, स्टॉप लॉस या टारगेट आपके क्या होने चाहिए, वो सिचुएशन यहाँ पे बताई गई है। फिलहाल मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर आप भी करना चाहते हैं, फिलहाल 30% ऑफ चल रहा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। ऐसा पहली बार हुआ है, 15 अगस्त की खुशी में हमने 30% का ऑफ किया है, आज तक 30% का ऑफ कभी भी नहीं दिया गया है, ये पहली बार ही 30% का ऑफ दिया जा रहा है। लेकिन अगर हम यहाँ पे सिचुएशन पे आए, अगर आपको प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन मिला है, अगर प्राइस एक्शन की हम बात करें तो अगला सपोर्ट जो थर्ड का डे लो है इस पे बनने की पॉसिबिलिटी हमें लग रही है, लेकिन काफी बड़ा मोमेंटम मार्केट में आ सकता है। उससे पहले आपके लिए सपोर्ट इस वाले जोन में बन सकता है, यानी कि 19,360 के अराउंड। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है फिर आपको 19,320 के अराउंड एक सपोर्ट देखने को मिल सकता है। चीजें क्लियर हो गई। इस 30% ऑफ का ध्यान रखना, क्योंकि दो दिन का आपको हॉलीडे भी है। उम्मीद है आप इन सारी चीजों को सीख पाएंगे और ये ऑफर पहली बार दिया जा रहा है। आइए अगला डिस्कशन करते हैं। अगर आपको गैप अप ओपनिंग मिलती है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि इन चीज लेवल्स पे हमें फोकस रखना है, Previous Day High ये वाला एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है और ये है प्रीवियस डे लो और प्रीवियस डे क्लोजिंग भी इसी जोन में। अगर गैप अप ओपनिंग का सिनेरियो बना तो हम इस वाले जोन पे फोकस रखेंगे, इस वाले जोन पे। अगर मार्केट इसी के आसपास आपको गैप अप ओपनिंग दे रहा है और अगर ब्रेकआउट दे देता है, ज्यादा बेहतर ये है गैप अप ओपनिंग देके यहां पे कुछ टाइम स्पेंड करके अगर ब्रेकआउट देता है तो बेहतर प्राइस एक्शन बनेगा। अगर सीधे ब्रेकआउट दे रहा है तो एक बार रिटेस्ट कर ले देना, तब प्राइस एक्शन बनने देना, आपके लिए अगला रेजिस्टेंस बनेगा Previous Day High पे। ठीक है, अगर इसका भी ब्रेकआउट मिला तो 19,600 यहाँ पे आपका Previous Day High के ब्रेकआउट वाला सेटअप भी काम करेगा। ठीक है, वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप डाउन, चलो एक और डिस्कशन कर लेते हैं। अगर बियरिश कैंडल बनी गैप अप ओपनिंग देके, क्योंकि पता है रेजिस्टेंस जोन है, हो सकता है मार्केट रिवर्स हो जाए, इस सिचुएशन पे जो पहला सपोर्ट बनेगा ये प्रीवियस डे लो पे बनेगा, इसका ब्रेकडाउन मिल गया, फिर नीचे की तरफ आपको सपोर्ट जोन पता ही है कि आपके लिए कौन-कौन से सपोर्ट जोन बनने वाले हैं। लेकिन वहीं पे अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग मिलती है, इस सिचुएशन पे हम क्या कर सकते हैं। अब जैसे कि हमने देखा था कि प्रीवियस डे क्लोजिंग काफी नजदीक है और प्रीवियस डे लो भी काफी नजदीक है। अगर गैप डाउन ओपनिंग मिली तो इसका मतलब क्या है, मार्केट इनसे तो नीचे रहेगा क्योंकि दोनों काफी नजदीक हैं। इस सिचुएशन पे आपको ध्यान ये रखना है, अगर 100 प्लस आपको गैप डाउन ओपनिंग मिलती है, 100 प्लस पॉइंट की आपको गैप डाउन ओपनिंग मिलती है तो एंट्री मत लेना, ना बाइंग साइड ना सेलिंग साइड, प्राइस एक्शन बनने देना, क्योंकि बात वही आ जाती है, ज्यादा बड़ी गैप डाउन ओपनिंग आपको अवॉइड करनी है, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर आपको 40 टू 50 पॉइंट्स के अराउंड ही गैप डाउन ओपनिंग मिलती है और मार्केट वहां पे बियरिश कैंडल बना दे और उससे नीचे चलने लगे, तो नीचे की तरफ आपको पता है कि आपके लिए सपोर्ट जोन कौन-कौन से हो सकते हैं। लेकिन अगर गैप डाउन ओपनिंग देके बुलिश कैंडल बनी तो पहला रेजिस्टेंस बनेगा प्रीवियस डे क्लोजिंग, इसका ब्रेकआउट मिला तो यहाँ पे आपको 19,400 के अराउंड रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। इसका ब्रेकआउट मिला आपको Previous Day High देखने को मिलेगा, इसका ब्रेकआउट मिला तो 19,600 आपको देखने को मिलेगा। चीजें क्लियर हो गई। दोस्तों मैं आपको लास्ट में फिर से याद दिला दूं, वीडियो को लाइक करना है आपको, और 30% का ऑफ चल रहा है जो कि पहली बार ऑफर दिया गया है। अगर आप अपनी लर्निंग को इंक्रीज करना चाहते हैं, अपनी नॉलेज को शार्प करना चाहते हैं, कुछ स्किल ऐड करना चाहते हैं, तो आप इस ऑफर का फायदा उठा सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। जितने भी कोर्स है सभी पे 30% ऑफ कर दिया गया है, आप जाके इन्हें एंजॉय कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.